हेलो स्टूडेंट, क्या हाल है आप सब लोगों का। तो आज हम पढ़ने आ रहे हैं three dimensional geometry of class plus two CBSE board. तो ये चैप्टर मुझे कुछ बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी कमेंट के थ्रू कि आप जो प्लस टू का जो चैप्टर वो भी हैंडल करो, प्लस टू की क्लास वो भी हैंडल करो। तो मैंने स्टार्ट किया, मैं, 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 मैंने सोचा कि मैं स्टार्ट करता हूँ मैथ्स से। मैथमेटिक्स का जो चैप्टर है थ्री डायमेंशनल थोड़ा सा कहते हैं कॉम्प्लिकेटेड चैप्टर है, बट ये इजी है। अगर आप मेरी वीडियो देखोगे तो आपको मैं इजी जो तरीके से बताऊंगा, थोड़ा टाइम बेशक लूँगा आपसे मैं, ठीक है, लेकिन डायरेक्ट मैं क्वेश्चंस पे जाऊंगा, पहले इंट्रो दूंगा। तो आज हम स्टार्ट करते हैं इंट्रो। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आपको अच्छी तरह समझ आएगा अगर आप सारे लेक्चर देखते हो तो। तो स्टूडेंट सबसे पहले बात करते हैं हम, इसमें जो हम बात करेंगे वो हमारी जो होगी वो है DIRECTION COSINE। पहले इंट्रो लेते हैं, इसकी INTRODUCTION है पूरी। ओके स्टूडेंट, क्या है DIRECTION INTRODUCTION। टोटली आज चैप्टर पूरा INTRODUCTION का है थ्री डी का, और कुछ प्लेन को छोड़ के ओनली। सबसे जो पहला पॉइंट है स्टूडेंट वो हम पढ़ते हैं DIRECTION COSINE। DIRECTION COSINE। तो स्टूडेंट DIRECTION COSINE होता क्या है एक्चुअली, अब हम ये पढ़ते हैं। तो आपको मैं स्केल की हेल्प के थ्रू से दिखाता हूँ। जैसे कि मान लो कि ये हमारा एक सिस्टम है, स्पेस सिस्टम है, ये कह लो कार्टेशियन सिस्टम है। ओके स्टूडेंट, और यहाँ पर क्या है एक, इसके नाम, इसको थोड़ा नाम दे दो कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। ठीक है स्टूडेंट, दिख रहा है आपको ये क्या है, X axis, Y axis and Z axis, X Y Z. और ये क्या है हमारा स्टूडेंट, ओरिजिन ओ। ठीक है स्टूडेंट, अब हम क्या करेंगे, एक लाइन यूज करते हैं हम। जो लाइन है कैसी है, कुछ ऐसी एक लाइन जा रही है, मान लो वो लाइन लेते हैं हम ए बी, ठीक है, उसका नाम का जो नाम है वो लेते हैं हम ए बी। बस आप देखते जाओ, ठीक है स्टूडेंट, ये एक लाइन ए बी जा रही है, इसका हमने DIRECTION COSINE निकालना है। तो डायरेक्शन, जो DIRECTION COSINE क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ, आप बस वीडियो देखते जाओ और आपको इस टॉपिक पे जो एंड तक आपको सब कुछ समझ आएगा। हमने क्या करना है स्टूडेंट, डायरेक्शन, इस लाइन का DIRECTION COSINE पता करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस लाइन के पैरेलल ओरिजिन से पास होती हुई एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो मैंने इस लाइन के मान लो पैरेलल जो ये हमारा ओरिजिन है ओ, इससे पास करती हुई एक लाइन और खींच ली। ओके स्टूडेंट, इसको मैं नाम दे दिया ऐसे पी। तो ये ओपी लाइन है, ये ए बी के पैरेलल है। अगर मैं ओपी लाइन के DIRECTION COSINE निकाल लूँ तो मैं ए बी लाइन का भी DIRECTION COSINE निकाल लूँगा, क्योंकि ओपी लाइन के DIRECTION COSINE A B line के DIRECTION COSINE के क्या होंगे, इक्वल होंगे। ठीक है स्टूडेंट, अब मैं थोड़ा इसके एंगल लिख देता हूँ कि एंगल क्या है। तो यहाँ हम लिखते हैं जो ये ओपी लाइन है, ये जो एक्स एक्सिस के साथ जो एंगल बना रही है, ये वाला एंगल जो बना रही है, ये कितना है हमारा स्टूडेंट, ये एंगल है अल्फा। ठीक है, उसके बाद स्टूडेंट हम बात करते हैं कि जो ये ओपी लाइन है वो जो वाई एक्सिस है, ये वाला ऊपर वाला, इसके साथ जो एंगल बना रही है वो कितना है स्टूडेंट हमारा, बताओ, वो है बीटा। ठीक है, और जो ये जेड एक्सिस है उसके साथ जो ये ओपी लाइन क्या बना रही है, एंगल बना रही है। तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि दूसरे कलर से, डिफरेंट कलर से लिखते हैं थोड़ा सा, कि जो ये जेड एक्सिस साथ जो ये जेड एक्सिस है इसके साथ जो ये ओपी लाइन है रेड वाली, ये एंगल बना रही है, तो ये एंगल कितना लिखेंगे स्टूडेंट हम, गामा। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ तक हमारा हो गया अल्फा बीटा गामा। और हम ये कह सकते हैं कि ये क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर सिस्टम है। ये ती-, ये तीनों एक्सिस क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, मतलब आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। एक्स वाई के परपेंडिकुलर है और वाई एक्स के परपेंडिकुलर है, वाई जेड के परपेंडिकुलर है, जेड एक्स के, मतलब आपस में ये तीनों परपेंडिकुलर है। ठीक है स्टूडेंट, जैसे कि हम कह सकते हैं कि जैसे ये कोई सिस्टम हो गया, ये हमारा जो फर्स्ट फिंगर और ये हमारी ये सेकंड फिंगर और ये थंब आपस में क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, ये आपस में एक तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। तो उसके बाद स्टूडेंट हमने क्या करना है, हमने देखना है ये अल्फा बीटा एंड गामा क्या है। तो हम देखते हैं अल्फा बीटा गामा क्या है। तो जो ये अल्फा बीटा गामा है ये क्या है, तो अल्फा बीटा एंड जो गामा है हमारा स्टूडेंट, ये क्या है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसका नाम है, इसको हम बोलते हैं, इसको नाम देते हैं डायरेक्शन एंगल। क्या बोलते हैं इसको हम? डायरेक्शन एंगल। ओके स्टूडेंट, और जो इसकी हेडिंग क्या है, DIRECTION COSINE. तो कोसाइन है, कोसाइन का मतलब क्या होता है, कोज, जो हमने पढ़ा है ट्रिग्नोमेट्री में, साइन, कोज, टेन, कोट, ठीक है, ऐसा कुछ। तो अब हम क्या करेंगे, ये डायरेक्शन एंगल के साथ हम जैसे यहाँ पर लगा देते हैं कोज, कोज अल्फा, ये जो एंगल के साथ मैंने क्या किया, बस जो कोज है वो, वो मैंने अटैच कर दिया। तो इसको क्या बोलेंगे, direction cosine, direction cosine. Okay student, और ये DIRECTION COSINE को हम, ये तो हो गया DIRECTION COSINE, और हम DIRECTION COSINE को एल एम एंड एन से भी रिप्रेजेंट करते हैं, इज या are also a direction cosine. मतलब जो DIRECTION COSINE का नाम है वो क्या है, एल एम एन। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद हमने क्या करना है स्टूडेंट, कि जो ये एल एम एन है, देखो ये cos alpha, cos beta, cos gamma में DIRECTION COSINE है, और डायरेक्शन कोसाइन को एल एम एन भी बोलते हैं। तो हम लिख सकते हैं L equal to cos alpha, M equal to cos beta and N equal to cos gamma. आप चाहो तो उसको पॉइंट बना लो, ये फर्स्ट पॉइंट, ये सेकंड पॉइंट, ये थर्ड पॉइंट और ये फोर्थ पॉइंट। तो ये हमारा हो गए DIRECTION COSINE. और ये जो DIRECTION COSINE होते हैं एक्चुअली ये आपस में क्या होते हैं, अगर हम देखते हैं, चलो वो बात बाद में करते हैं। तो ये हो, ये हमारी बात हो गई L M N, L equal to cos alpha, M equal to cos beta and N equal to cos gamma. तो स्टूडेंट ये हमारे क्या हो गए, ये हो गए DIRECTION COSINE. तो इसको मैं थोड़ा बॉक्स में बंद कर देता हूँ, ये डायरेक्शन हमारे कोसाइन है। ओके स्टूडेंट, उसके बाद स्टूडेंट हमने देखना है कि ये हमारा एक सेटअप हो गया। अगर मान लो मैं यहाँ पर नहीं कर पाऊंगा, मैं दूसरे पेज में करता हूँ, फिर आपको और अच्छी से मतलब अंडरस्टैंडिंग होगी इसकी। तो अब क्या स्टूडेंट हमारा एक और सिस्टम है। पहले क्या था स्टूडेंट कि जो हमारी लाइन थी वो क्या थी, इस डायरेक्शन में थी, ठीक है, मतलब ये भी इस डायरेक्शन में था, ठीक है, इसको हम बोलेंगे पॉजिटिव डायरेक्शन। अब जो हमारी लाइन है सेकंड केस में वो कैसी है, नेगेटिव डायरेक्शन। तो हमें ले लेते हैं, एक लाइन ले लेते हैं यहाँ पर, वो भी एक्चुअली पैरेलल ही होगी। तो इस जो लाइन पैरेलल का हम निकालेंगे DIRECTION COSINE, तो लाइन की जो डायरेक्शन होगी वो कुछ इस तरफ होगी, ठीक है स्टूडेंट, इसको हम ए ही लेते हैं और इसको बी लेते हैं। तो पहले जो डायरेक्शन थी लाइन की वो कैसी थी स्टूडेंट, तो वो थी ए से लेके बी की तरफ। जो अब डायरेक्शन लाइन की है वो है बी से लेके बी टू ए कह सकते हैं, बी टू ए। अब क्या स्टूडेंट, हमने जो ये लाइन है ना पैरेलल, इसके हमने पैरेलल ये ओरिजिन से पास करती एक लाइन खींचनी है। इसको नाम दे दिया हमने क्यू, क्योंकि पिछले केस में हमने नाम दिया था यहाँ पर पी, उसको नाम नाम दे दिया क्यू। तो स्टूडेंट अब देखो कि अब क्या किया हमने कि जो ये लाइन क्यू है ये नेगेटिव डायरेक्शन में है, हम ऐसा मान से मान के चलते हैं, और ये एक्स के साथ कितना एंगल बनाएगा, ठीक है। तो अब हम कह सकते हैं, या फिर एक्स पहले मैं एंगल लिख लेता हूँ, पहले कौन कौन से लग रहे थे, और ये वाई के साथ कितना एंगल बनाएगा स्टूडेंट, दो मिनट के स्टूडेंट कलर। तो स्टूडेंट जो एक्स के साथ ये एंगल बना रहा है ये है पाई माइनस अल्फा, ठीक है। अब आप बोलोगे पाई माइनस अल्फा क्या है, तो पहले मैं लिख लेता हूँ फिर आपको बाद में समझाता हूँ। दूसरा है पाई माइनस बीटा, जो ये वाई के साथ बना रहा है एंगल, ठीक है। मैं थोड़ा नाम भी देता हूँ, एक्चुअली मैं थोड़ा नाम भूल गया था, ये ओ क्यू है, आप ऐसी मिस्टेक मत करना। और ये है pi minus gamma. Okay student, अब क्या है स्टूडेंट, तो आप ये देखो ये एंगल कैसे बना रहा है एक्चुअली, और बुक्स वगैरह में ये एंगल के साथ ही दिया हुआ, लेकिन यहाँ थोड़ा गंद पड़ जाता। ये जो नेगेटिव डायरेक्शन का एंगल है ये यहाँ ही दिया हुआ है एक्चुअली, लेकिन यहाँ थोड़ा सा ना समझ में आने में काफ़ी दिक्कत होती है, उसको रिप्रेजेंट करने में साफ सुथरा नहीं होता, तो मैंने नेक्स्ट में कर दिया। तो यहाँ पर क्या है देखो, अगर मैं यहाँ ही बढ़ाऊँ वो लाइन, अगर कुछ मान लो कि वो लाइन मैं यहाँ ही कर लेता हूँ जो ओ क्यू है, ठीक है, ये क्यू लाइन है। ओके स्टूडेंट, एक समझाऊंगा आपको सब समझ आएगा। देखो ये सीधी लाइन है, ठीक है, पी क्यू। अब क्या है, ये जो एक्स एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है, अल्फा, तो ये एंगल कितना हुआ स्टूडेंट, ये जो एंगल हुआ बाकी यहाँ तक एक्स एक्सिस के साथ इसका ओ क्यू का कितना हुआ, पाई माइनस अल्फा। क्योंकि हमने पढ़ा है स्टूडेंट, क्या पढ़ा है कि कोई लाइन होता है ना, और ये जो एंगल होता है ये कितना होता है हमारा एंगल 180 डिग्री का, ठीक है ना, ये 180 डिग्री एंगल होता है, ये हमने छोटी क्लासों में पढ़ा होगा नाइन्थ टेंथ में।
<coughs> उसके बाद क्या है स्टूडेंट, अब यहाँ देख लो ये भी एक लाइन है, ये भी तो एक लाइन है ना सीधी, तो ये टोटल एंगल कितना है यहाँ तक, ठीक है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक एंगल कितना है, ये वाला, ये एंगल ऐसे जाएगा तो 180 डिग्री ऐसे यही है। अब मान लो ये इतना एंगल इसका, जैसे यहाँ सेंट्रल पॉइंट है, इतना एंगल कितना है ये अल्फा, और ये टोटल एंगल कितना होता है 180 डिग्री का, और 180 डिग्री क्या होता है पाई। अगर ये टोटल एंगल पाई का है और इतना एंगल अल्फा है तो ये बाकी एंगल कितना होगा पाई माइनस अल्फा। तो वही मैंने ये चीज़ यहाँ ही करी है student, pi minus alpha, pi minus gamma, pi minus beta. तो मैंने कुछ नवा नहीं किया। तो यहाँ पर हम करते हैं अभी कैसे हुआ स्टूडेंट, तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि पाई माइनस अल्फा या फी कई कहते हैं इसको, पाई को कई लोग फी कहते हैं, pi minus beta and pi minus gamma, क्या ये डायरेक्शन एंगल, सीधी सी बात है, वही चीज़ जो पहले हमने पढ़ी थी। उसके बाद क्या अगर हम निकाले हैं, हमने निकालना है DIRECTION COSINE, तो यहाँ जो एंगल के साथ लगा देंगे cos cos, cos pi minus alpha, cos pi minus beta and cos pi minus gamma. Actually मैंने यहाँ अल्फा अल्फा पा दिया था, गामा था, पाई माइनस गामा। तो ये क्या हमारा DIRECTION COSINE. ओके स्टूडेंट, उसके बाद क्या स्टूडेंट हमारा, हमने क्या करना है, इसको देखो ये क्या है, cos pi minus alpha, cos pi minus alpha क्या होता है, minus cos alpha, minus cos alpha, minus cos beta and minus cos gamma. और हमने पीछे पढ़ा भी जस्ट कि कोस अल्फा क्या होता है एल, तो ये माइनस कोस अल्फा तो ये होएगा minus L minus M minus N. ठीक है स्टूडेंट, अब हम क्या कर सकते हैं, ये भी हमारा वही हो गया ना, क्या बोलते हैं DIRECTION COSINE, बट उसमें क्या था कि एल एम एन था तो लिखा है L cos alpha, M cos beta, N cos gamma. यहाँ क्या है कि साथ में माइनस है तो मैंने एल के साथ माइनस लगा दिया। तो हम ये कह सकते हैं कि जो DIRECTION COSINE है, ठीक है, वो किसमें एग्जिस्ट करता है, वो सेट में एग्जिस्ट करता है। वो क्या है सेट, हम कह, कह सकते हैं कि direction cosine are exist in set. Like पहले केस में क्या था, plus plus plus, plus L plus M plus N, इस केस में क्या है minus L minus M minus N, तो हम ऐसे लिख सकते हैं plus minus L plus minus M and plus minus N. ये लाइन भी लिख लो, काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये मेन लाइन है इसकी।
तो हम ये कह सकते हैं कि direction cosine are exist in किसमें? सेट में। ओके स्टूडेंट तो थोड़ा वीडियो मैं ज़्यादा और लंबा नहीं खींचना चाहूँगा। अब जो नेक्स्ट है वो है relation between L M N तो ये हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। ठीक है स्टूडेंट तो मिलते हैं फिर। Good bye thank you so much मेरा ये लेक्चर देखने के लिए। अगर आपको पसंद आया तो उसको सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और फिर मिलते हैं स्टूडेंट, ठीक है? Good bye have a nice day.